जान लगा दो या फिर जाने दो। तो दोस्तों आप सभी को फिर से एक बार Johar Exam में स्वागत है। सब लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे गुरु से पूरा प्रिपरेशन कर रहे हो। दोस्तों आज मैं आप लोगों को झारखंड सचिवालय, स्पेशली आप लोग झारखंड सचिवालय के लिए दोस्तों आप लोग को तीस इम्पोर्टेंट जो कि दोस्तों मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, जो कि आप लोग का नाइन्टी परसेंट आप लोग चांस है कि आप लोग JSSC CGL के एग्जामिनेशन में आप लोग को यहीं से पूछा जाएगा, ठीक है। दोस्तों ये आप लोग के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, दो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आप लोग को आगामी अट्ठाईस जनवरी और चार फरवरी की एग्जामिनेशन में आप लोग को यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। आप लोग इस सब प्रश्न को कर लेते तो आप लोग बहुत ही एग्जामिनेशन में हेल्पफुल होगा। आप लोग जितना बताया जाएगा उतना आप लोग सिर्फ करते हैं तो आप लोग हंड्रेड परसेंट की गारंटी देते हैं, आप लोग सारा प्रश्न आप लोग को यहीं से पूछा जाएगा, ठीक है। बस आप लोग जितना बताया जाएगा उतना फॉलो करना है। और आप लोग के लिए तो आज की हम लोग प्रश्न को देखते हैं। देखिए श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी क्या है। देखिए आप लोग किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है, वहाँ से आप लोग को क्या रहेगा, आप लोग राजधानी के एक प्रश्न रहेगा, मुद्रा से एक प्रश्न रहेगा, ठीक है, भाषा से एक प्रश्न रहेगा। जो जो टॉपिक से आप लोग आएगा वही टॉपिक आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी की बात करते हैं तो दोस्तों श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी है आप लोग का श्री जयवर्धने और कोट्टे, ठीक है, यानी कि बी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड श्रीलंका का जो आप लोग का कोलंबो है, कोलंबो ये आप लोग का कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है श्रीलंका का, ठीक है। और श्रीलंका की जैसे कि आप सबको बताएं आधिकारिक राजधानी जो कि श्री जयवर्धने पूरे कोट्टे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोग का भूटान का राष्ट्रभाषा क्या है। तो भूटान की राष्ट्रभाषा क्या है, तो भूटान की राष्ट्रभाषा की बात करते थे ये जोंखा है, ठीक है। ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। भूटान की, भूटान देश की राष्ट्रभाषा जोंखा है और यहाँ की राजधानी की बात करते हैं तो थिम्पू है। कहाँ है दोस्तों? थिम्पू। और यहाँ की मुद्रा की बात करते हैं तो क्या है, नगुल ट्रम, ठीक है, नगुल ट्रम है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम का सौवां प्रसारण कब आ, हुआ, बताइए। प्रधानमंत्री के मन की आ, बात के कार्यक्रम का सौवां प्रसारण ये आप लोग का हुआ था तीस अप्रैल दो हज़ार तेईस ईस्वी को, यानी कि बी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पहला मन की बात तीन अक्टूबर दो हज़ार चौदह को विजय दशमी के अवसर पर प्रसारित किया गया था और तीस अप्रैल 2023 को इसका सौवां संस्करण हुआ। प्रधानमंत्री मोदी जी के मन की बात कार्यक्रम की सभी कड़ी का संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय के ट्रस्टीशिप काउंसिल चैम्बर में हुआ था, ठीक है। आप लोग इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है किस स्टार्टअप ने आज़ादी सेट उपग्रह बनाया जिसे सात सौ पचास स्कूली लड़कियों ने बनाया? तो इसका जो आंसर आप लोग को रह जाने वाला है स्पेस किड्स इंडिया, ठीक है। बी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए स्पेस किड्स इंडिया चेन्नई स्थित एक अंतरिक्ष तकनीक स्टार्टअप भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के द्वारा ये लॉन्च किया गया है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है हो मुंडारी निकोबारी खासी खड़िया भाषा किस भाषा समूह का है? तो ये आप लोग को बता देना चाह रहे हैं आस्ट्रो एशियाटिक का है, ठीक है। और वही दड़बीर रहता है, माल्टो रहता है, तो ये आप लोग का दड़बीर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा कहाँ निर्माणाधीन है? यानी कि भारत का पहला शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा कहाँ बन रहा है? तो ये दोस्तों आप लोग को नोएडा जो कि उत्तर प्रदेश स्थित है वहाँ पे बन रहा है, ठीक है। देखिए उत्तर प्रदेश की नोएडा में निर्माणाधीन जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा देश का पहला शून्य कार्बन उत्सर्जन हवाई अड्डा होगा। इसका शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट, बुद्ध का अर्थ क्या है? तो बुद्ध का अर्थ ही है ज्ञान की प्राप्ति, राइट। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए बुद्ध का, इसके बारे में हम लोग कुछ जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं। बुद्ध का आ, मतलब क्या होता है? ज्ञान की प्राप्ति, है ना। पैंतीस वर्ष की अवस्था में ही सिद्धार्थ को वैशाख पूर्णिमा की रात को एक पीपल के वृक्ष के नीचे बोध गया में ज्ञान प्राप्त हुआ था, है ना। और इसके बाद बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हो गए थे ये। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सम्मिलित है, है ना, इसमें कौन सही है वो आप लोग को बताना है, राइट। तो देखिए यहाँ पे शमसे सिराज अफीफ, जिसको ये आप लोग का तारीख फिरोज शाही इसको लिखे हैं, है ना। नेक्स्ट है आप लोग का शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? बताइए। शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? तो ये आप लोग अष्ट प्रधान के नाम से जाना जाता था, राइट। डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को अष्ट प्रधान के नाम से जाना जाता था और इसके तहत आठ मंत्रियों को नियुक्त किया गया था, है ना। आठ मंत्री हुआ करते थे, जिसमें आप लोगों को पेशवा हो गया, आमत्य हो गया, मंत्री हो गया, सचिव हो गया, सुमंत हो गया, सेनापति हो गया, पंडित राव, न्यायाधीश हो गया, सब शामिल थे, राइट। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा उपन्यास भारत में स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बना, है ना? निम्न में से कौन सा उपन्यास है जो कि भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बना था? तो ये था आप लोग का आनंद मठ, ठीक है। आनंद मठ जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा ये लिखा गया है, है ना, और इसे बंगाली देशभक्ति का बाइबल भी कहा जाता है। पूछ दे सकता है बंगाली देशभक्ति का बाइबल किसे कहा जाता है, तो ये आप लोग का बिल्कुल आनंद मठ हो जाएगा। आनंद मठ को किसने लिखा है? तो ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने, राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट आप लोग का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? बताइए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष की बात करते हैं तो ये आप लोग का बदरुद्दीन तैयब जी थे। कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान बदरुद्दीन तैयब जी थे, है ना। और इनको अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में मद्रास में हुए कांग्रेस के तीसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे ही, है ना। कब? अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में। और कांग्रेस पार्टी का गठन कब हुआ था? तो अठारह सौ पचासी में, राइट। नेक्स्ट है, सागा दावा प्रसिद्ध बौद्ध त्योहारों में से एक है, यह निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? बताइए इस त्यौहार को किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये आप लोग को सिक्किम राज्य में मनाया जाता है, राइट। सिक्किम की राजधानी कहाँ है आप लोग कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट है, भारत की भूमि मुख्य भूमि का अक्षांश किसके बीच में फैला? भारत की मुख्य भूमि का अक्षांश के बारे में आप लोग को बताना है। तो इसका जो आंसर होगा आप लोग का आठ डिग्री उत्तर और सैंतीस डिग्री उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बताइए झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, बोलिए। तो झीलों के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? लिम्नोलॉजी, ठीक है। झीलों के अध्ययन को लिम्नोलॉजी कहा जाता है। इसमें आप लोग का झील हो गया, तालाब हो गया, नदी हो गई, ये सब के बारे अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस नदी का स्रोत भारत से बाहर है? चार ऑप्शन दिया है, इसमें से एक नदी का स्रोत भारत के बाहर से है, वो आप लोग को छांट के बताना है। तो देखिए, ब्यास नदी जो कि आप लोग का इंडिया में ही है, झेलम नदी जो कि इंडिया में ही, रावी जो कि इंडिया में ही, एक ब्रह्मपुत्र नदी जो कि ये आप लोग का कहाँ से निकलता है दोस्तों? ये आप लोग का ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में एक जगह का नाम है चेमायुंगडुंग, है, वहाँ से ये निकलता है। नेक्स्ट है, झूम कृषि, देखिए कृषि एक टॉपिक होता है, वो आप लोग पढ़ लेना है, ठीक है। वहाँ से आप लोग एक प्रश्न देखने को मिलेगा, एक से दो प्रश्न देखने को मिलेगा। तो बताइए झूम कृषि अभी कहाँ प्रचलित है? तो झूम कृषि अभी भी मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर ये सब में अभी प्रचलित है। देखिए झूम कृषि किसे कहते हैं? जैसे मतलब एक जगह कूड़ा कचरा, ठीक है, उसको साफ करके हम उसमें खेती करते हैं, फिर दूसरा जगह जाते हैं, फिर वहाँ पे साफ करके कर, खेती करते हैं, उससे झूम कृषि बोला जाता है। झूम कृषि एक तरह से हस्तांतरित कृषि है, ठीक है। और देखिए आप लोग का मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में देखने को मिलता है, है ना। जैसे पेड़ वनस्पति को काट कर जलाकर वो साग साफ करके किया जाता है, जैसे कि आप सभी को हम बताएं। और ये कृषि पूर्वे पूरे पूर्वोत्तर भारत में पहाड़ियों पर आदिम जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है, है ना। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़े यूरेनियम भंडार में से एक माना जाने वाला तुमलपल्ली निम्नलिखित में से किस राज्य में है? बताइए किस राज्य में है? तो ये आप लोग का आंध्र प्रदेश में है, है ना। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। विश्व में सबसे बड़े यूरेनियम का भंडार कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट है, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में प्रभावी हुआ? क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में प्रभावी हुआ? तो ये आप लोग का 2005 में हुआ। कब? 2005 में। इसके बारे में जान लीजिए क्योटो के बारे में। तो क्योटो प्रोटोकॉल ये आप लोग का U N F C C के द्वारा ये आप लोग का जारी किया जाता है, है ना। और ये एक अंतर्राष्ट्रीय और कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौता है जो औद्योगिक देशों पर ग्रीन हाउस गैसों और कार्बन के उत्सर्जन को कम करने के लिए दबाव डालता है, क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल आप लोग का क्योटो प्रोटोकॉल 11 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को कोप के तीसरे सत्र में इसको स्वीकार किया गया था, राइट। और 16 फरवरी 2005 को ये प्रभावी हुआ था। कब हुआ था? 16 फरवरी 2005 को। नेक्स्ट है, भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? देखिए आप लोग एक इकोनॉमिक्स टॉपिक ही इकोनॉमिक्स को भी आप लोग पढ़ लेना है, ऐसा आप लोग एक से दो प्रश्न, दो प्रश्न आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। बताइए योजना में, भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? तो ये आप लोग को समाजवादी पद्धति पर आधारित है, यानी कि डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाए। नेक्स्ट है, विशेष सेज की अवधारणा पहले शुरू कौन की थी? विशेष सेज की अवधारणा की बात करते हैं तो यह भारत के द्वारा ही किया गया था, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन होगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए विशेष सेज की अवधारणा पहले भारत में शुरू किए थे और ये सेज विशेष रूप से परिभाषित उस भौगोलिक क्षेत्र को कहते हैं जहाँ से व्यापार, आर्थिक क्रियाकलाप, उत्पादन और तरह के व्यावसायिक गतिविधियों को संचालित किया जाता है, है ना। नेक्स्ट, विदेश में वस्तुएं घरेलू विक्रय दाम से कम दाम पर बेचने को क्या कहते हैं? तो ये विदेश में अगर जो हम इंडिया में बेचते हैं और वो दूसरा देश में बेचेंगे तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? पाटन कहते हैं, ठीक है, यानी कि डंपिंग। सी नंबर ऑप्शन होगा, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है, देश में कौन से तीन वर्षों की अवधि की योजना अवकाश है? देखिए पंचवर्षीय योजना से आप लोग पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे आप लोग एक प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। पंचवर्षीय योजना, पंचायती राज, ये सब एक एक प्रश्न रहेगा, आप लोग इसको पढ़ लेना है। तो देखिए पंचवर्षीय योजना से है कि क्या पूछ रहा है, देश में तीन वर्ष की अवधि की योजना अवकाश कौन सा था? तो ये आप लोग का, अ, बी नंबर हो जाएगा, यानी कि क्या उन्नीस सौ छियासठ से, अ, उनहत्तर, ठीक है, ये तीन वार्षिक था और ये आप लोगों को चौथा पंचवर्षीय योजना में हुआ था, राइट। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसको माना जाता है? भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव किसको माना जाता है? तो ये आप लोग बता देना चाह रहे हैं भारत सरकार अधिनियम 1935, ठीक है, इसी के तहत बहुत सारे कानून बने हैं भारत में। नेक्स्ट है, और देखिए पॉलिटिक्स आप लोग का चार से पाँच प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है, तो पॉलिटी, पॉलिटी को भी आप लोगों को खंगाल लेना है। भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है? तो ये धार्मिक स्वतंत्रता की गारंटी की बात करती है तो ये आर्टिकल 25 से 28, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार यानी कि विवे-, विवेकाधिकार किसके द्वारा मतलब कब प्राप्त होता है? तो ये, अ, भारत के नि-, प्रधानमंत्री के नियुक्ति के समय, है ना, ये अपने स्वेच्छा से किसी के भी, अ, जो बहुमत दल होगा जिस पार्टी को उस नेता को ये प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं, ठीक है। और ये आप लोग का, अ, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 75 के तहत किया जाता है, 75 ए के तहत किया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? बताइए, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक अधिकार दिया गया है? तो ये जो आप लोग को दिया गया है तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में भाग नौ जोड़कर पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा नौ एक जोड़कर नगरपालिका का दर्जा दिया गया। इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक के लेखक। देखिए आप लोग एक पुस्तक से आप लोग रहेगा, ठीक है, जो भी एक दो साल, हाँ एक साल का आप लोग करंट अफेयर का देख लीजिएगा। पुस्तक से जो भी नया नया अभी लॉन्च हुआ है वो सबसे आप लोग प्रश्न देखने को मिलेगा। और जो आप लोग का मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा, है ना, चर्चित व्यक्तियों द्वारा लिखा गया होगा, उस सब के आप लोग देख लीजिएगा, उस सबसे भी आप लोग को देखने को मिलेगा एग्जाम में। तो देखिए फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो ये आप लोग का किरण बेदी जी है। किरण बेदी जी भारत के पहले आईपीएस ऑफिसर रह चुकी है, राइट। देखिए fearless governance doctor Kiran Bedi द्वारा एक लिखित पुस्तक है और यह पुस्तक पुडुचेरी के उपराज्यपाल के रूप में जब किरण बेदी थी, है ना, पाँच साल की जो सेवा की थी और उनके चालीस वर्षों के विशाल अनुभव की जो ज़मीनी हकीकत था उसको यहाँ पे बताया गया था किरण बेदी के द्वारा। नेक्स्ट है रोजर फेडरर का संबंध किस खेल से? रोजर फेडरर का संबंध किस खेल से है? तो ये आप लोग का लॉन टेनिस से है, यानी कि सी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई? तो भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की बात करते हैं तो इसकी शुरुआत आप लोग को दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी को हुआ था। और ये जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम है ये आप लोग का अमेरिका के सहयोग से लागू किया गया था इंडिया में, ठीक है। नेक्स्ट है झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? ये बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? ये आप लोग को उत्तर पूर्वी भाग में। ये नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और भारत, भारत में क्या बोलते हैं, सॉरी झारखंड, ठीक है, झारखंड की ये आकृति कैसी है? तो ये आप लोगों को त्रिभुजाकार है। कैसी है दोस्तों? त्रिभुजाकार। तो आज की हम लोग का क्लास यहीं पे एंड होता है, ठीक है।
और दोस्तों ये आप लोगों का क्लास सामान्य अध्ययन का रोज़ आप लोग का Johar Exam के यूट्यूब चैनल में आठ बजे रात को देखने को मिलेगा, ठीक है। और साइंस का आप लोग का शाम के सात बजे देखने को मिलेगा, तो आप लोग देखना ना भूलें। और आप लोग एग्जाम से पहले आप लोग पूरा प्रिपेयर रह जाइए, ठीक है। और ये आप लोग का एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आप लोग फिर से बोल रहे हैं पूछा जाएगा, तो जितने भी JSSC CGL की तैयारी करने वाले अभ्यर्थीगण होंगे तो आप लोग जीव जान लगा दीजिए। और mahila supervisor वाले भी, क्योंकि आप लोग का syllabus सेम है तो क्वेश्चन भी आप लोग सेम रहने वाला है, ठीक है। तो आप लोग देखते रहिए और वीडियो को आप लोग शेयर कीजिए, ठीक है ना।